बांदा जिले के बबेरू क्षेत्र में बारिश के चलते 11000 हाईवोल्टेज लाइन में शॉर्ट सर्किट होने से करीब 45 मकानों में करंट दौड़ गया। दो माह के मासूम को बचाने दौड़ा पिता दरवाजे के करंट में चिपक गया और उसकी दर्दनाक मौत हो गई। हादसे में 12 से अधिक लोग करंट से झटकों से गिरकर घायल हो गए। वहीं लाखों रुपए के बिजली के उपकरण धू धू कर जल गए। मरका थाना क्षेत्र के इंगुवारी गांव में 50 से अधिक घर हैं। बारिश के चलते गुरुवार की देर शाम 11000 हाईवोल्टेज लाइन में शॉर्ट सर्किट होने से लगभग 45 मकानों में करंट दौड़ गया। गांव के एक मकान के दूसरे कमरे में सो रहे दो माह के मासूम को बचाने के लिए दौड़े पिता स्वामी शरण तीस की दरवाजे में करंट आने से चिपक गया। परिजनों व ग्रामीणों ने किसी तरह लाठी डंडे से उसे दरवाजे से अलग कर सीएचसी पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। उधर करंट के झटकों से रामप्रसाद तीस, देवीशरण साठ, भरोसी सत्तर, गोमती चालीस गिरकर सहित करीब एक दर्जन लोग घायल हो गए हैं। लोगों के लाखों रुपए के बिजली उपकरण फूंक गए। मृतक की पत्नी ममता ने पुलिस को दी तहरीर में पति की मृत्यु के लिए बिजली विभाग के अधिकारियों को जिम्मेदार ठहराया है। इनकी लापरवाही से पति की मौत हुई है। कहा कि 20 दिन पहले भी शॉर्ट सर्किट से मकानों में हाई वोल्टेज आने से उपकरण आदि फूक गए थे। इसकी जानकारी अधिकारियों को दी गई थी, लेकिन कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई। थाना प्रभारी हेमराज ने बताया कि तहरीर मिली है, रिपोर्ट दर्ज कर जांच व कार्रवाई की जाएगी। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। बताया कि मृतक दिल्ली में मजदूरी करता था। दो माह पहले खेती किसानी के लिए गांव आया था। मृतक के दो बेटे हैं। सपा विधायक विशंभर सिंह यादव ने सीएचसी पहुंचकर परिजनों से घटना की जानकारी ली। आर्थिक सहायता का भरोसा दिलाया।